हेलो वाइज तो देखो मार्केट की घिरावट में हर एक चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो चुका है और इस घिरावट में हम आज डिसकस करने वाले कुछ ट्रेडर्स के फेवरेट स्टॉक्स जाहे इन्होंने पोजिशन बने और वह अभी इन्हें क्या करना चाहिए कहा सेफ अब लेवले वह सब हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे अब देखो इसमें पहला स्टॉक है हमारा जो हाली की लिस्टिंग है प्रीमियर प्रीमियर एनर्जी अब यह पर्टिकुलर स्टॉक इसकी अगर मैं ओवर्राल बात करो तो 43,678 करोड की मार्केट काफी अच्छी कं और इसमें ग्रोथ भी अच्छी मेरी साबसे और अब देख सकतो प्रीमियर मतलब यह सोलर इनला अच्छे अच्छे और अब करना क्या चाहिए तो एक भूंप नजर आ रहा है तो अगर यह कंपनी अगर यह level के ऊपर जब तक हे तब तक इसमें सेफ है और यह मतलब तक यह ठीक है और ये चलना कब स्टार्ट करेगी जब ये लेवल के उपर चली जाएगी मतलब 1072 के आसपास जब ये चली जाएगी तब ये कंपनी सेफ होगी तब तक नहीं 1071 के उपर ये जैसे निकलती है इसके उपर जब क्लोजिंग देती 1086 के उपर क्लोजिंग देती है तो हमें इसमें 1500 तक के उपर के टार्गेट इसमें देखने मिल सकते है और ये अगर किसी को न्यू पोजिशन भी क्रिएट करने होगी तो ये लेवल इसके लिए अच्छी है और फिर आपका स्टॉप लॉस इस ते लोग के नीचे होना चाहिए तो ये चार्ट है प्रीमियम प्रीमियर एनर्जी का जिस पे आप नजर रख सकते हो दूसरा ट्रेडर्स फेवरेट है यह है आयारेपसी आयरेपसी में बहुत लोगों ने पोजिशन लेके रखी और आयरेपसी का चार्ट भी खराब हो चुका है गोल् स्थेद्चे में डीप देक है 1534 की इंपोर्टंस क्या है यह देखो 134 इंपोर्टंस बाइंग भी करते हो तो आपका stop loss यह नीचे के लेवल का होना चाहिए मतलब यह जो पर्टिकुलर लेवल है 117 इसका stop loss आपका होना चाहिए तो IRFC एक स्टॉक ऐसा है कि जिसे आप hold करके चल सकते हो लॉंगर रॉन में ठीक है मुझे सिर्फ यह नोट करना है क्योंकि यह जो चार्ट पैटन है इसमें जो हम रिसर्च कर रहे हैं भी यह कहीं तो भी आपको नोट करके रखना है मैं भी रैंडम सेड़ कर रहा हूँ ऐसे नहीं कि मैंने प्री प्लाइंट वीडियो बनाया है प्रीमेर रेनरी का हम ने क्या डिस्कुस किया था वन डे चार्ट पे यह जो है इसके लिए इंपोर्टन लेवल क्या हो जाएगा 925 and then 802 925 SL 802 ठीक है तो IRFC और प्रीमेर इनर्जी हमने डिस्कुस किया नेक्स टॉक हमारा होगा इसमें RVNL अर्वनल भी बहुत लोगों ने अर्वनल लेके रखाए बट अर्वनल का भी स्ट्रक्चर अभी अभी के लिए अच्छा है मैं कहूंगा इसके लिए इंपोर्टन लेवल यह 410 का ही है 410 पर ही इसका सपोर्ट आ रहा है और इसका स्टॉपलोस बिट रहा है 375 like 409 इसके लिए सब्सक्राइब करेगा और RVNL का 409 यह एक सपोर्ट है और इसके लिए स्टॉपलोस बनेगा 378 का तो यह एक अच्छा चार्श टक्चर है कि अगर इसके नीचे चला जाता है तो फिर यह वीक हो जाएगा इसमें से हमें फिर निकलना है कि अरिवनल में बहुत लोग उपर लेवल पर रुके है यही सपोर्ट से यह जो मैं मार्क कर रहा हूं पहले यह समझ लीजी यह जितने भी लेवल है यह से स्टॉक्ष गूहने के चांस से ज्यादा है तो यह आपको नजर में रखने है कि यहां से गूम सकते हैं नेक्स्ट होगा हमारा NTPC देखो NTPC का IPO आ रहा NTPC ग्रीन का इस चक्कर में इसमें बहुत लोगों ने भाई करके रहा है और इसका चार्ट स्ट्रक्चर भी काफी खराब है NTPC का मैं कहूंगा यह 361 और यह बहुत स्ट्रॉंग सपोर्ट है मतलब 361 355 यह अगर आता है तो यहां से एक स्ट्रॉंग भाई हमें देखने मिल सकती है तो NTPC भी एक स्टॉक ऐसा कि इसको यह लेवल में बाई करना है और इसका हम स्टॉप लॉस रखेंगे इसका स्टॉप लॉस हमें रखना पड़ेगा 338 का हमें इधर स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा क्योंकि NTPC का आई क्यों आई प्यों आने के बाद भी यह स्टॉप फिर से उपर के तरफ हमें जरनी करते हुए देखते हैं मिल सकता है इसली यह स्टॉप व्यूप पर जा सकता है तो NTPC होगा हमारा नेक्स्टॉप दूसरा होगा हमारा रेल्वे सिक्तर से ही रेल्टेल लिमिटेड रेल्टेल में भी बहुत सही रिटन दिये बट यह भी गोल्डन क्रॉस और फेल करते जा रहा है तो यह भी एक रिस्की यहां से एक अच्छी बाइंग दिखा सकता है 349 के असपास बाइंग इसकी और इसल होगा 333 के असपास 330 के असपास इसका ऐसल होगा अब इस लिस्ट में हमारा जो नेक्स स्टॉक होगा वह होगा ट्रेडर्स फेवरेट जितने भी स्टॉक है जैसे नहच्पीसी भी बहुत लोगों ने लेके रखा है नहच्पीसी यह सब प्यू सी प्यू कंपनी बहुत सारी बाइंग यह प्यू में भी देखो गोल्डन क्रॉस और फेल हो गया यह गिर गया अब यह सपोर्ट के आसपा है नहच्पीसी इसमें हम एक बायइंग लेसक्ते है विक स्टॉपडॉस आपूप की ट्रीक ठहीए हम खोले मिन ठगामका क्थे नहच्पीसी नहच्पीसी में वी तो वि कि सेक्मानन सकते हो जाल कर सकत हुन उसके साथ नहरा आफह है हमारे चैनल का नेम तेजस नेटवर्क हमारा इस टॉक समझ लो इसे ये एक स्ट्रॉक बहुत ही स्ट्रॉंग या तेजस नेटवर्क ये बहुत स्ट्रॉंग चार्ट है इसमें बाइंग करके ना तो मैं कहूंगा एक अच्छे स्टैंडर लेवल पर मिल रहा है ये 1231 बट इसमें stop loss क्या होगा इसमें stop loss होगा 1089 का इसे बाइंग का लेवल हमें देखना है 1250 और इसमें हम SL रखके चलेंगे 1089 के असपास का इसमें SL रखना है तेजस नेटवर्क ये एक अच्छा स्टॉक है जहां हमें आने वाले टाइम में बाइंग देखने मिल सकती कि ये चार् अधित आर्गेट सीथा दो जा रहे तेजस नेटवर्क की इसे बिलकुल भूलना नहीं है ये श्रॉक बात में हात में भी ने आएगा मैं कह रहा हूं ये श्टॉक बात में हात में भी ने आएगा ये बहुत strong चार्ट है हाला कि इसमें double बहुत double टॉप बना हैं but चार्ट अभी भी इसका स्ट्रॉंग है